Hello friend, let discuss generalknowledge one liner. देखो क्वेश्चन नंबर वन है कि what is the direction of rotation of earth on its axis. पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमने की दिशा क्या है? तो पृथ्वी अपने अक्ष पर वेस्ट टू ईस्ट घूमती है, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, इसीलिए हमें सूर्य पूर्व से निकल उदय होता प्रतीत होता है। सेकंड क्वेश्चन है what is the full form W T O, world trade organisation, विश्व व्यापार संगठन। तो डब्ल्यू टी ओ की जो फुल फॉर्म है वो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन। और सेबी की फुल फॉर्म क्या है? S E B I, SEBI की फुल फॉर्म है securities and exchange board of India. Who in India is the supreme commander of armed forces? सशस्त्र सेवाओं का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? तो ये है आपका प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर पाँच है कि who was the first Indian prime minister to resign from office? अपने ऑफिस से रिजाइन करने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन थे? ये थे आपके मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर में बने थे, इन्होंने उन्नीस सौ उनासी में त्यागपत्र दे दिया था क्योंकि राजनारायण और चरण सिंह जी ने जनता पार्टी से अपना सहयोग वापस ले लिया था, जिससे इनकी सरकार गिर गई थी और फिर इन्होंने राजनीति से ही संन्यास ले लिया था। और सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है कि through which amendment right to property was made a legal right. ये चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा राइट टू प्रॉपर्टी एक लीगल राइट बनाया गया और इसे आर्टिकल 300 ए में ऐड किया गया। क्वेश्चन नंबर सेवन है an instrument used for measuring the strength of electric current. विद्युत धारा की शक्ति नापने के लिए यूज किया जाता है आपका गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर जैसे एक तरह से अमीटर भी बोलते हैं। अगर हम गैल्वेनोमीटर के में एक शंट रजिस्टर लगाएँ, छोटा शंट रजिस्टर, तो इसे ऐसे अमीटर भी यूज किया जा सकता है। तो ये विद्युत धारा नापने का काम आता है, जिसको धारा मापी भी बोलते हैं, गैल्वेनोमीटर बोलते हैं। ये तरह तरह के होते हैं, जैसे शंट टाइप होते हैं, मूविंग आयरन टाइप होते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, which is the fastest animal on earth? This is cheetah. अच्छा, when did India became republic? India गणतंत्र हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को और स्वतंत्र हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत का संविधान लागू हुआ, इसी दिन गणतंत्र घोषित हुआ। क्वेश्चन नंबर टेन है, which is the highest civilian award in India? Highest civilian award in India है भारत रत्न। और क्वेश्चन नंबर इलेवन है, what is the full form H T T P? H T T P full form है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। और Cristiano Ronaldo related to which sport? Cristiano Ronaldo जो आपका पुर्तगाल से ही आपको फुटबॉल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, who is the highest run scorer in one day international cricket? One day international cricket में जो सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं वो सचिन रमेश तेंदुलकर ने बनाए हैं। इन्होंने अठारह हज़ार चार सौ छब्बीस रन बनाए हैं और ये चार सौ तिरसठ मैचों में बनाए हैं, लगभग चवालीस के चवालीस के औसत से और I think छियासी के स्ट्राइक रेट से।
और अगर हम इंडिविजुअल स्कोरर की बात करें तो वो रोहित शर्मा ने बनाया, रोहित शर्मा के दो सौ चौंसठ रन बनाए हैं। और सेकंड नंबर पर एक इंडिविजुअल स्कोर फिर दो सौ सैंतीस रन है मार्टिन गुप्टिल का। और जो सबसे ज़्यादा जो रन बनाए हैं वो सचिन रमेश तेंदुलकर ने बनाए हैं, इसीलिए इन्हें भगवान का देवता, क्रिकेट का देवता भी कहा जाता है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन है कि who is the chairman of Planning Commission of India. Planning Commission of India के अध्यक्ष प्राइम मिनिस्टर होते हैं, जो अभी प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया की जगह अभी आ गया है आपका नीति आयोग। अच्छा, फिफ्टीन क्वेश्चन है who directed the movie Avatar. Avatar ये 2009 में मूवी आई थी, इसके डायरेक्टर थे जेम्स कैमरून। सिक्सटीन क्वेश्चन है who was the first women to swim across the English Channel. English Channel को तैरकर पार करने वाली महिला ये थी आरती साहा, आरती गुप्ता साहा भी है इनका नाम। ये फर्स्ट एशियन वुमेन थी जिन्होंने इंग्लिश चैनल को पार किया था, तैरकर पार किया था। ये 29 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को इन्होंने तैरकर पार किया था। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the green colour of the leaves, पत्तियों का हरा रंग ये क्लोरोफिल के कारण होता है, क्लोरोफिल जिसमें मैग्नीशियम भी पाया जाता है। एट्टी क्वेश्चन है कि where is the Gateway of India situated. Gateway of India आपका दिल ये मुंबई में सिचुएटेड है, दिल्ली में इंडिया गेट है और गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है in which year India won the ICC World Cup under the captaincy of M S Dhoni for the second time. ये आपका 2011 में जीता था। भारत ने अपना पहला वर्ल्ड कप उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में वेस्ट इंडीज को हराकर जीता था जब कपिल देव कप्तान थे, और दूसरा वर्ल्ड कप 2011 में जीता था जब महेंद्र सिंह धोनी कप्तान थे और गौतम गंभीर के द्वारा सत्तानवे रन की पारी खेली गई थी। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन है कि इस वीडियो का, who won the football World Cup for maximum number of time. सबसे ज़्यादा बार ब्राज़ील ने जीता है, ये ब्राज़ील ने पाँच बार जीता है। Brazil is the most successful team having won the title five times, और इनके बाद इटली और जर्मनी है जिन्होंने उसको फोर टाइम्स जीता है। So this was for the day, thank you.